बदल गया अक्षय और अभिमन्यु का रिश्ता, फूट फूट कर रोई मुस्कान। लीप के बाद अक्षय और अभिमन्यु का रिश्ता बदल गया है। दोनों एक दूसरे के साथ बड़े प्रेम और प्यार से रहने लगे हैं। इतना ही नहीं, दोनों के बीच टीवी सीरियल ये रिश्ता क्या कहलाता है में एक बार फिर अक्षय अभिमन्यु की प्यारी सी नोकझोंक देखने को मिलेगी। लीप के बाद दिखाया जाएगा कि दोनों दोनों दोस्त के साथ साथ को पेरेंट बन गए हैं। दोनों आपस में बच्चों की तरह लड़ते हैं और फिर एक दूसरे को सहारा देते हैं। सब कुछ परफेक्ट होगा, लेकिन फिर अक्षय की ज़िंदगी में नया तूफान आएगा और इस तूफान की वजह से मुस्कान की जान खतरे में पड़ जाएगी। एपिसोड की शुरुआत में अभिमन्यु और अक्षय एक दूसरे को संभालते नजर आएंगे। अभिमन्यु अक्षय से कहेगा, तुम कोई कमज़ोर वमज़ोर नहीं हो, तुम तो बेस्ट हो। अक्षय खुश हो जाएगी और कहेगी, बेस्ट तो तुम भी हो, तुम अभीर का इतने अच्छे से ध्यान रखते हो, कभी कभी लगता है मैं उसके लिए काफ़ी नहीं हूँ। अभिमन्यु ने कहेगा, ऐसा ज़रूर नहीं है कि हमें हर वक्त अपना पचास पचास देना है, कभी तुम ज़्यादा करोगे, कभी मैं ज़्यादा करूँगा, कभी मैं कमज़ोर पड़ गया तो तुम मेरी मदद कर देना, जब तुम कम पड़ोगी मैं तुम्हारी मदद कर दूंगा। अक्षय खुश हो जाएगी और फिर अवार्ड्स के विजेताओं के नाम अनाउंस होंगे। अभीर का नाम आते ही अक्षय खुशी से झूमने लगेगी। पूरा गोयनका और बिरला परिवार खड़े होकर तालियां बजाने लगेगा। अभीर अवार्ड जीतने के बाद विनिंग स्पीच देगा। वह कहेगा, मैं ये अवार्ड अपने पापा को डेडिकेट करना चाहता हूँ, मेरे पापा इस दुनिया में नहीं हैं, वह स्टार बन गए हैं, लेकिन वह मुझे देख रहे हैं और मैं उन्हें बहुत याद करता हूँ। मैं ये अवार्ड अपनी मम्मी और डॉगमैन की वजह से जीता हूँ। इसके बाद अभीरा और अभीर अक्षय और अभिमन्यु को स्टेज पर बुलाएगा। वह कहेगा, पापा के जाने के बाद मैं बहुत उदास हो गया था, ना स्कूल जाने का मन करता था ना पढ़ाई करने का। फिर मम्मा ने मुझे याद दिलाया कि पापा मुझे देख रहे हैं, मम्मा आज मैं पापा को दिखाऊंगा ये अवार्ड मुझे आप दोनों की वजह से मिला है। अक्षय और अभिमन्यु भावुक हो जाएंगे। अवार्ड फंक्शन के बाद सब घर चले जाएंगे। घर जाकर सब लोग रक्षाबंधन की तैयारियों में जुट जाएंगे। वहीं अक्षय के पास एक नया केस आएगा। वह दहेज प्रताड़ित महिला का केस लेगी। एक तरफ बड़ी मम्मी और मिमी को अक्षय की टेंशन होने लगेगी, वहीं दूसरी तरफ अभीर और अपनी बहन रूही से नाराज़ हो जाएगा। वह अक्षय से कहेगा, मुझे अवार्ड मिल रहा था, उसे स्कूल आना चाहिए था, लेकिन वो अपनी दोस्त की बर्थडे पार्टी में चली गई, मैं उसे राखी नहीं बंधवाऊंगा। यहाँ अक्षय अभीर को समझाएगी। वहाँ अभिमन्यु रूही के साथ मिलकर अभीर को मनाने की प्लानिंग करेगा। सारे भाई बहनों के साथ हंसता खेलता देख मुस्कान भावुक हो जाएगी। वह अभिनव की तस्वीर से बात करेगी और फिर फूट फूट कर रोने लगेगी। आगे दिखाया जाएगा अक्षय के दहेज प्रताड़ित महिला वाले केस की वजह से कुछ गुंडे गोयनका हाउस पहुंच जाएंगे और वह मुस्कान को पकड़ लेंगे। हालांकि अक्षय हिम्मत दिखाएगी और अकेले मुस्कान के लिए उन गुंडों से लड़ जाएगी। तो दोस्तों, कैसी लगी न्यू अपडेट हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताएं और ऐसी ही वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करें। और हाँ दोस्तों, बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय दोस्तों।